नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। Supreme Court के Collegium अब तुष्टिकरण के सिद्धांत पर चलने लगा है। जैसे राजनीति में तुष्टिकरण हो, वैसे ही तुष्टिकरण अब कोर्ट में भी हो। यही नहीं, हाई कोर्ट और Supreme Court में जिन जजों की नियुक्तियां की जा रही है, उन जजों के ऊपर जो IB की रिपोर्ट है उसे साफ तौर पर Supreme Court के Collegium इनकार कर रहे हैं, दरकिनार कर रहे हैं। IB की रिपोर्ट हो या रॉ की रिपोर्ट, इन रिपोर्ट्स का Supreme Court के जजों के ऊपर कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा है। और यही कारण है कि अब Collegium व्यवस्था को खत्म करने के लिए अंतिम आदेश पारित करने की स्थिति सरकार की आ गई है, क्योंकि इन दिनों जो Supreme Court के Collegium ने तीन जजों के नियुक्ति के लिए अनुशंसा की, ये तीन वकील को जज बनाने की अनुशंसा जो की गई वो Bombay High Court के थे। उसमें से एक वकील जो हैं वो है फिरदौस फिरोज पूनीवाला, दूसरे हैं शैलेश प्रमोद ब्रह्मे और तीसरे हैं जितेंद्र शांतिलाल जैन। और इन तीनों वकीलों को Bombay High Court में जज नियुक्त करने के लिए एक अनुशंसा की गई। लेकिन अब तो ऐसी स्थिति हो गई है कि सरकार ने जिन जजों के लिए और जिन वकीलों को जज बनाने के लिए या हाई कोर्ट से Supreme Court लाने के लिए जजों की जो अनुशंसा की जाती है, Collegium जो अनुशंसा करती है, उस अनुशंसा वाले वकीलों की कुंडली निकालने का काम IB और आगे अगर जरूरत पड़े तो रॉ या फिर सीबीआई को भी सौंपी जाती है। Intelligence Bureau को इन लोगों के बारे में जानकारी के लिए सौंपी गई रिपोर्ट, और Intelligence Bureau ने कई रिपोर्ट सौंपे, जिसमें से एक जो बात कही गई थी वो थी पूनीवाला के लिए। पूनीवाला जो Bombay High Court में जज नियुक्त होने वाले हैं, उसके बारे में IB ने एक उल्टा रिपोर्ट दिया, जिसके बारे में कहा गया कि इन्होंने 2020 में उन लोगों के ग्रुप में काम किया है जो लोग सरकार की नीतियों पर नहीं बल्कि संवैधानिक संस्थानों के ऊपर सवाल उठाते रहे हैं, जिनको लगता है कि इस देश में 2014 के बाद लोकतंत्र खतरे में आ गया है, जिनको लगता है कि 2014 के बाद इस देश में अभिव्यक्ति की आजादी खत्म हो चुकी है, फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं रहा है और किसी को भी अपनी बात रखने का अधिकार नहीं है। मतलब लोकतंत्र खतरे में बताने वाले उस गैंग का हिस्सा हैं और इसलिए IB की रिपोर्ट को इस तरह से बताया गया कि 2020 की कुछ घटनाएं हैं जिसमें पूनीवाला ने खुद तो नहीं, लेकिन जिन लोगों के साथ ये उठते बैठते रहे, जिन लोगों के साथ काम करते रहे, जो इनके सीनियर वकील रहे, इन सारे लोगों ने कई अभियान ऐसे चलाए और सरकार के खिलाफ ऐसी बातें कही जो केवल पार्टी और सरकार से संबंधित नहीं है बल्कि देश से संबंधित है, यानी कि लोकतंत्र खतरे की बात कही, सोशल मीडिया पर पोस्ट लिखे और साथ ही कुछ मीडिया हाउसेस में भी आर्टिकल लिखकर यह बताने की कोशिश की गई कि इस देश में संविधान खतरे में है, लोकतंत्र खतरे में है, अभिव्यक्ति की आजादी नहीं है, बोलने की आजादी नहीं है। मतलब ये आजादी बचाओ गैंग का हिस्सा रहे हैं। लेकिन फिर भी Collegium के सामने जब वो रिपोर्ट आई तो उसके बाद Collegium में जो जज थे Supreme Court के, इन लोगों को यह लगा ही नहीं कि आजादी बचाओ गैंग का हिस्सा होने के कारण इन वकीलों को जज बनने का अधिकार नहीं है। और पहले तौर पर तो एक गलती की कि IB की रिपोर्ट को पूरी तरीके से खारिज कर दिया कि इसका मतलब यह नहीं है कि ये जज बनने की योग्यता नहीं रखते हैं। इनका विचार अलग हो सकता है, तरीके अलग हो सकते हैं, लेकिन इनके पास एक्सपर्टीज है, ये लंबे समय तक वकालत करते रहे हैं और साथ ही पारसी समुदाय से हैं। इसीलिए पारसी समुदाय से होने का मतलब ये तो नहीं होता है कि आपको जज बनने का अधिकार मिल जाए, योग्यता हो जाए। आपके विचार अगर संवैधानिक संस्थानों के खिलाफ हो फिर भी आपको जज बना दिया जाए। आपका विचार अगर एक पार्टी विशेष की तरफ हो, झुकाव रखने वाला हो, एक जो राजनीतिक तरीके होते हैं, विचार होते हैं, उसमें आपका झुकाव कहीं और हो, तो जज बनने के बाद आप हमेशा सरकार और दूसरी पार्टियों के बीच झूलते रहेंगे। आपके फैसलों में यह दिखाई पड़ेगा कि कब आपने किस मुद्दे पर कौन से फैसले लिए। जैसा कि अभी Supreme Court या हाई कोर्ट के कई फैसलों में दिखाई पड़ता है कि जब सरकार के खिलाफ कोई मामले आते हैं तो उसको कैसे एक्सेप्ट किया जाता है, वर्बल टिप्पणियां कैसे की जाती है और सरकार को घेरने के लिए अलग-अलग तरकीबें कैसे निकाली जाती है। इसीलिए कानून मंत्री किरण रिजिजू ने भी पिछले दिनों कहा था कि ऐसा Supreme Court के और हाई कोर्ट के जो रिटायर्ड जज हैं, वो कई ऐसे जज हैं जो एंटी इंडिया एक्टिविटी में शामिल हैं। एनजीओ के माध्यम से, संस्थानों के माध्यम से लीगल एडवाइजर बनके, और जो उनके विचारधारा हैं वो विचारधारा भारत विरोधी ही हैं। इसलिए अब जजों की सूचिता, उनके चरित्र, उनके विचार का ध्यान रखा जाना चाहिए। लेकिन Supreme Court ने IB की रिपोर्ट तो खारिज कर दी ही। दूसरी बड़ी गलती यह भी की कि Collegium में बैठे जजों ने IB की उस रिपोर्ट को लीक भी कर दिया। यह दूसरी बड़ी गलती है जो सरकार के लिए खतरनाक है, क्योंकि सरकार बार-बार कह रही है कि IB रॉ की रिपोर्ट जो Supreme Court के लिए भेजी जाती है, जो वकीलों को जज बनाने के संदर्भ में, उनके विचार के संदर्भ में, उनके चरित्र को लेकर, उनकी गतिविधियों को लेकर जो सौंपी जाती है, उसे सार्वजनिक नहीं किया जा सकता है। और अगर सार्वजनिक करते हैं तो ये Intelligence Bureau के अधिकारियों के लिए एक बड़ा सदमा जैसा है। वो सरकार से ये सवाल पूछते हैं कि हम अलग-अलग वेश में अलग-अलग तरीके से ऐसी रिपोर्ट लाते हैं, किसी के बारे में इन्वेस्टिगेशन करते हैं, और अगर हमारी रिपोर्ट लीक हो जाए तो हमारे लिए ये खतरे की बात है, देश के लिए भी ये खतरे की बात है। लेकिन Supreme Court के Collegium में बैठे इन जजों को यह समझ में नहीं आता है। यह पहली बार नहीं है, इन लोगों ने जो कि IB की रॉ की रिपोर्ट को लीक भी किया और उसकी बात मानने से इनकार भी कर दिया, क्योंकि इससे पहले जब तीन जजों की नियुक्ति के लिए अनुशंसा की गई थी तो उस पर भी सरकार ने पूरे तरीके से इसे खारिज कर दिया था। उसमें भी तीन नाम थे और तीन नाम तीन अलग-अलग हाई कोर्ट के थे। एक हाई कोर्ट दिल्ली का, दूसरा बॉम्बे का और तीसरा मद्रास का। दिल्ली हाई कोर्ट में एक वकील हैं सौरभ कृपाल, जिनके बेटे B N Kripal Supreme Court के जज रह चुके हैं और सीजेआई भी रह चुके हैं। उनके बारे में Supreme Court के Collegium ने पिछले पांच सालों में तीन से चार बार अनुशंसा की कि इनको जज बनाया जाना चाहिए, जबकि IB को यह लगा कि हमारे रिपोर्ट इसके लिए काफी नहीं है, इसमें रॉ की भी जरूरत है, क्योंकि सौरभ कृपाल गे हैं, उनका पार्टनर स्विस है और विदेशी पार्टनर के साथ रहना और एक जज बनना हाई कोर्ट में, जो बाद में Supreme Court में भी जा सकते हैं, ये खतरनाक हो सकता है। इसलिए रॉ जैसी एजेंसी का भी इस्तेमाल उनके लिए किया गया, जिसने जो रिपोर्ट सौंपी उस पर साफ तौर पर कहा गया कि इनको जज नहीं बनाया जाना चाहिए, इनके बारे में कई जानकारी मिली है। लेकिन फिर भी Supreme Court के Collegium में बैठे जजों ने साफ तौर पर कह दिया कि गे होना, उनका सेक्सुअल ओरिएंटेशन या विदेशी पार्टनर होना यह नहीं बताता है कि वो जज नहीं बन सकते, जबकि सरकार ने साफ तौर पर मना कर दिया है। हालांकि सौरभ कृपाल की ये जो लेटेस्ट अनुशंसा है जनवरी से अभी तक पड़ी हुई है, उनको जज नहीं बनाया गया है। दूसरा, जो Bombay High Court की बात है, Bombay High Court में भी सोमशेखर सुंदरेशन का मामला आया था, जो बड़े वकील हैं, उनको जज बनाने की अनुशंसा की गई और जब IB की रिपोर्ट सामने आई तो उसमें जजों को बोला गया कि ये देखिए इनका विचार कैसा रहा है। ये समय-समय पर सरकार के खिलाफ तो लिखते ही रही हैं, लेकिन सरकार के खिलाफ लिखने के अलावा इन्होंने जो सवाल उठाए हैं वही अभिव्यक्ति की आजादी की, वही सरकार विरोध की, वही सरकार के पॉलिसियों के खिलाफ और वही जो आजादी बचाओ आंदोलन की बात ये करते हैं, जिसके लिए क्विंट जैसे जो पोर्टल है उसमें आर्टिकल लिखे हैं, इन्होंने कुछ और पोर्टल के साथ-साथ अखबार में आर्टिकल लिखे हैं, इनको कैसे जज बनाया जा सकता है? लेकिन Supreme Court को यह लगता है कि पंच बनने से पहले उनके विचार क्या थे इसको दरकिनार कर दो, उससे पहले वो क्या कर रहे थे इससे कोई मतलब नहीं है, वो एक्सपर्ट हैं तो उनको जज बनाया जाना चाहिए। लेकिन सरकार ने उस पर भी ब्रेक लगा दिया है, सोमशेखर सुंदरेशन को जज नहीं बनाया गया है, अभी तक यह मामला भी अटका हुआ है। तीसरा एक और अनुशंसा जो पिछले दिनों की गई थी, मद्रास हाई कोर्ट के लिए की गई थी और यह जॉन सत्यन का मामला था। जॉन सत्यन तो ऐसे वकील रहे हैं जो सरकार के खिलाफ तो छोड़ दीजिए, देश के खिलाफ भी बात करते रहे हैं और उन्होंने एक अभियान भी चलाया था, सेम ऑफ यू इंडिया, और उसमें एक सुसाइड की कहानी थी। अगर किसी ने सुसाइड कर लिया तो उससे क्या भारत के ऊपर शर्मिंदगी होनी चाहिए। इन्होंने कंपेन चलाया था सोशल मीडिया पर और कई जगह पर यह आर्टिकल भी सरकार के खिलाफ लिखते हैं, भारत सरकार की नीतियों के खिलाफ लिखते हैं। कैसे उससे यह उम्मीद की जा सकती है कि हाई कोर्ट में अगर सरकार का कोई मामला आएगा तो उनके दिमाग में यह नहीं रहेगा कि ये सरकार के खिलाफ ही फैसला देंगे। अगर कोई फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के लिए, स्पीच के लिए, हेट स्पीच के लिए इनके पास जाता है तो ये क्या सरकार के पक्ष में जाएंगे या निष्पक्ष तरीके से करेंगे? ये हमेशा सरकार के खिलाफ ही जा सकते हैं और इसलिए Supreme Court के Collegium में बैठे हुए जज ये चाहते हैं कि ऐसे ही विचारधारा के लोग सारे हाई कोर्ट में नियुक्त करके जाएं, क्योंकि उन्हीं हाई कोर्ट से फिर Supreme Court में जाएंगे। और ये वर्चस्व जो सिस्टम का है, जो कि एक ऐसी विचारधारा है जो देश के लिए खतरनाक हो सकता है, जो एक तरीके से कांग्रेस के छुपे हुए एजेंडे को आगे बढ़ाने वाली है, उस विचारधारा के लोगों को ही जुडिशियरी पर वर्चस्व बनाने की कोशिश की जाती है। और इसीलिए ये लंबे समय से इन लोगों ने उन्हीं वकीलों को सिलेक्ट करना शुरू किया Collegium के स्तर पर जो हाई कोर्ट में जाएं, और फिर बाद में जब हाई कोर्ट में चले जाएंगे तो कभी न कभी Supreme Court में उनका प्रमोशन होगा ही। और यही 60-70 सालों से लगातार एक के बाद एक, एक के बाद एक आते जाते हुए भी उसी विचारधारा के जज अभी तक हैं। लेकिन अब Collegium के खिलाफ अभियान चल रहा है और सरकार अंतिम फैसला लेने वाली है कि इस Collegium को खत्म करो और ऑल इंडिया जुडिशियल सर्विस के आधार पर, कंपटीशन के आधार पर जजों की नियुक्ति होनी चाहिए हाई कोर्ट में, और उन्हीं जजों को फिर Supreme Court में प्रमोट किया जाएगा। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।